नमस्कार बच्चों, मैं अमरनाथ झा आपके समक्ष कक्षा छठी का गणित का वर्कशीट संख्या उनचास लेकर के उपस्थित हूँ। यह दिनांक 30 दिसंबर 2021 के लिए हमारा टॉपिक है रेखा का lamb samdvibhajak. ये रिपीटेशन चल रहा है हमारा, तो इसमें हमारा आज का टॉपिक है रेखाओं का lamb samdvibhajak. वह रेखा जो किरण या खंड जो दिए गए रेखाखंड को बराबर भागों में बांटकर 90 डिग्री का कोण बनाता है, वो रेखाखंड का lamb samdvibhajak कहलाता है। उदाहरण, किसी कॉपी या किसी पुस्तक की मध्य रेखा जो उसे दो बराबर भागों में बांटता है उसे हम लंबवत यानी lamb samdvibhajak रेखा कहते हैं। ठीक है, रेखा का lamb samdvibhajak यानी 90 डिग्री पे काटता हो और दो बराबर बराबर भागों में काटता हो, समद्विभाजक समान दो भागों में विभाजित करना। अब यहाँ पे दिया हुआ रूलर और प्रकार की सहायता से किसी दिए गए रेखाखंड का हम लंब समद्विभाजक खींचेंगे। पहला चरण है किसी भी लंबाई का रेखाखंड आप पहले खींच लें। ठीक है, अब ई को केंद्र मान करके, अब ई एफ हमने खींचा तो एक ई को केंद्र मान करके इसके आधे से अधिक यानी जितनी लंबाई है उसके आधे से अधिक का चाप लेकर के ऊपर और नीचे की ओर चाप लगाएँगे। अब फिर अब उसी चाप से अभी यहाँ पे प्रकार रखे थे, अब यहाँ पे प्रकार रख करके ऊपर और नीचे चाप लगाएँगे। जहाँ पे दोनों मिलेगा उसको दोनों क्रॉस को नीचे मिला देंगे तो इस तरह से lamb samdvibhajak हो जाएगा। ठीक है, अब अभ्यास प्रश्न के तहत आपको सवाल दिए गए हैं करने के लिए, तो आइए सवाल देखें। यहाँ पे कह रहा है दो जीवा, पहले एक वृत्त खींचे, अब ये वृत्त खींच लिया, इस पे कह रहा है पी क्यू और आर एस इस प्रकार खींचे जो ये समांतर ना हो। आप मान लीजिए जो कि एक ये हमने खींच दिया और एक हमने दूसरा खींच दिया, इस तरह से खींच दिया। ठीक है, ये समांतर नहीं है, सॉरी, ये समांतर नहीं है। तो इसका lamb samdvibhajak खींचेंगे, यानी इसके आधे से अधिक मुंह खोल करके ऊपर की ओर और इधर निशान लगाएंगे। चाप अब यहाँ पे केंद्र रख करके यहाँ पे इस तरह से निशान लगाएंगे और फिर इसको मिलाएंगे।
तो ये इसका lamb samdvibhajak हो जाएगा। इसी प्रकार अब इसके यहाँ से आधे से अधिक चाप लेकर के इसके ऐसे मिलाएँगे और ऊपर चाप खींचेंगे और यहाँ से भी चाप लेकर के आ, मतलब उसी त्रिज्या से ऊपर और नीचे चाप लगाएँगे। तो इस प्रकार आप मिलाएँगे तो ये देखेंगे इसके केंद्र से होकर के जाएगी, जहाँ पे ये केंद्र होगा वहाँ से होकर के जाएगी। इस दोनों का lamb samdvibhajak केंद्र से होकर के जाएगी। तो आप लिखें केंद्र से होकर के, यानी ओ, ये आप पी क्यू और ये आ, आपको दिया हुआ है आर और एस, दोनों का lamb samdvibhajak खींचिए, वो किस बिंदु पर प्रतिच्छेद करता है, ये दोनों एक दूसरे के केंद्र पर प्रतिच्छेद करता है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। क्या रहा है, नौ दशमलव छह सेंटीमीटर की एक रेखा खींचिए। तो हमने खींच लिया नौ रेखाखंड एस यू खींचिए, एस और यू दिया हुआ है, और उसका लंब समद्विभाजक की रचना कीजिए। तो इसके आधे से अधिक यह है 9.6, तो इसके आधे से अधिक 5 का आर त्रिज्या लेकर के का प्रकार का और ऊपर की ओर निशान लगाए और इधर भी लगाए और यहाँ से भी इधर और इधर लगाए, जहाँ पे ये दोनों कट रहा है उसको इससे मिला दें, तो ये इसका lamb samdvibhajak हो जाएगा। और इसके बाद कह रहा है प्रतिच्छेदन बिंदु पर प्रत्येक भाग और सभी कोण मापिए, तो ये दोनों हिस्सा मापिए तो इसके दो बराबर हिस्सों में काट देगा, जैसे ये हो जाएगा 4.8 और ये भी 4.8 हो जाएगा, और साथ ही ये कोण ये कोण 90 90 डिग्री हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल दिया है 20 सेंटीमीटर लंबा एक रेखा खंड खींचिए और इसके चार बराबर भागों में बांटिए। तो पहले आप 20 सेंटीमीटर का एक रेखा खंड खींच लिए। अब इसके आधे से अधिक लेकर के पहले ऊपर और नीचे निशान लगाएँगे इस तरह से, और फिर यहाँ से निशान लगाएँगे। तो जहाँ पे ये कट जाएगा ये तो इसका आधा भाग हो गया, ये हाफ हो गया। फिर अब इसके आ तो दो भागों में, अब चार भागों में कह रहा है, तो यहाँ इसके आधे का हम त्रिज्या लेकर के ऊपर और नीचे चाप लगाएँगे और यहाँ से भी ऊपर और नीचे चाप लगाएँगे, साथ ही यहाँ से इधर और इधर भी लगाएँगे और यहाँ से इधर और इधर भी लगाएँगे। जहाँ पे ये दोनों कट जाएगा, मिल जाएगा, तो वो आपका एक हिस्सा ये हो गया और एक हिस्सा ये हो गया। तो इस तरह से चार बराबर भागों में विभाजित कर दिया गया। ठीक है, चार lamb samdvibhajak हो गए। उम्मीद है समझ में आया होगा। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।